Hello guys, welcome back to Gyanvarsha. आज इस वीडियो में हम लोग phylogenetics का पार्ट थर्ड डिस्कस करेंगे, जिसमें हम लोग पढ़ेंगे JUKES-CANTOR MODEL के बारे में एंड kimura model के बारे में। इससे पहले हम लोग phylogenetics part first and part second discuss कर चुके हैं, जिसमें हम लोगों ने बेसिक्स पढ़े हैं phylogenetics की, ठीक है। और हम लोग अदर वीडियोस भी पढ़ चुके हैं bioinformatics की। होता है ब्लॉसम क्या होता है, फास्टा क्या होता है, डेटाबेसेस क्या होते हैं, primary databases, secondary databases, specialised databases. तो उन सब का लिंक मैं उस पूरी playlist का लिंक इस वीडियो के एंड में दे दूंगी, as well as I button में भी दे दूंगी। अगर आपने वीडियोस नहीं देखे तो आप वहां से देख लीजिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं phylogenetics पार्ट थर्ड से, जिसमें आज हम लोग पढ़ेंगे JUKES-CANTOR MODEL के बारे में एंड kimura model के बारे में, ठीक है। तो चलिए देखिएगा, ध्यान से सुनिएगा मेरी बात। ये जो मॉडल्स हैं jukes-CANTOR model and Kimura models, ये मॉडल्स स्टैटिस्टिकल मॉडल्स होते हैं, ठीक है। और इन स्टैटिस्टिकल मॉडल को हम क्यों यूज़ करते हैं? इन स्टैटिस्टिकल मॉडल को हम यूज़ करते हैं होमोप्लासी को करेक्ट करने के लिए, होमोप्लासी को करेक्ट करने के लिए। अगेन आई एम रिपीटिंग, ये जो मॉडल्स होते हैं ये स्टैटिस्टिकल मॉडल्स होते हैं और इन स्टैटिस्टिकल मॉडल को हम यूज़ करते हैं होमोप्लासी को करेक्ट करने के लिए, ठीक है। और इन मॉडल्स को हम बोलते हैं सब्स्टिट्यूशन मॉडल, सब्स्टिट्यूशनल मॉडल और evolutionary model. Again I am repeating, jukes-cantour model and Kimura model जो हैं आपके एक स्टैटिस्टिकल मॉडल हैं, इनको हम यूज़ करते हैं होमोप्लासी को करेक्ट करने के लिए, इसलिए हम इन्हें बोलते हैं सब्स्टिट्यूशनल मॉडल और इवोल्यूशनरी मॉडल। अभी समझ आएगा होमोप्लासी क्या होती है, ध्यान से देखिएगा मेरी बात को, ध्यान से देखिए। देखिए अगर हम बेसिक समझें, मैं आपको बेसिक समझाती हूँ। देखिएगा होमोप्लासी क्या होती है। सपोज कीजिए, सपोज कीजिए आप कि कोई दो सीक्वेंसेस हैं, ठीक है, कोई दो सीक्वेंसेस हैं, उनमें डाइवर्जेंस हुआ। तो आप अगर हमारा एक ये सीक्वेंस है, एक ये सीक्वेंस है, इन दोनों सीक्वेंस का डाइवर्जेंस हम कैसे काउंट करते हैं? हम क्या करते हैं, हम नंबर ऑफ सब्सटीट्यूशन को काउंट करते हैं और हम क्या कहते हैं कि ये sequence A sequence B sequence से इतना डाइवर्ज है, ठीक है। अगेन आई एम रिपीटिंग, अगर कोई दो सीक्वेंसेस हैं, ठीक है, और हमें अगर उनका चेक, अ, मेजर करना है उनके डाइवर्जेंस को, तो हम क्या करेंगे, हम काउंट करते हैं number of substitution in an alignment, ठीक है। लेकिन अब सपोज कीजिए आपका यहाँ पर ए है, ठीक है, यहाँ पर सी है, ठीक है। आप देख रहे हैं कि ए से सी में, अ, ए से सी कन्वर्ट हुआ, ए से सी रिप्लेस हुआ, ठीक है। तो लेकिन आप देख रहे हैं कि ए से सी रिप्लेस हुआ, लेकिन ऐसा भी तो हो सकता है ए होगा पहले, ठीक है, ए से टी रिप्लेस हुआ होगा, इंटरमीडिएटेड स्टेप रहे होंगे, टी से जी हुआ होगा और जी से सी हुआ होगा, तो ये इंटरमीडिएटेड स्टेप्स बने होंगे। इट मीन्स दैट एक सिंगल पोजीशन की अगर मैं बात करूं, उस सिंगल पोजीशन पर मल्टीपल सब्सटीट्यूशन हुआ है, उस सिंगल एक पोजीशन पर, एक इंडिविजुअल पोजीशन पर मल्टीपल सब्सटीट्यूशन हुआ है, ठीक है। इस चीज को, इस इफेक्ट को बोलते हैं हम होमोप्लासी। एक सिंगल, अ, इंडिविजुअल पोजीशन पर मल्टीपल टाइम सब्सटीट्यूशन हुआ है, ठीक है। मैं डेफिनेशन आपको बताती हूँ, होमोप्लासी की डेफिनेशन क्या होती है। Multiple substitution and convergence at individual position obscure the estimation of the true evolutionary distance between sequences. This effect is known as homoplasy. और अगर इस होमोप्लासी, इस होमोप्लासी को अगर हम करेक्ट नहीं करें तो हमारे कई सारे इनकरेक्ट ट्रीज क्या हो सकते हैं, जनरेट हो सकते हैं। इसलिए हमें इस होमोप्लासी को करेक्ट करने के लिए स्टैटिस्टिकल मॉडल का हम लोग यूज करते हैं। स्टैटिस्टिकल मॉडल को हम सब्स्टिट्यूशनल मॉडल्स भी बोलते हैं और इवोल्यूशनरी मॉडल बोलते हैं। कौन-कौन से हमारे मॉडल्स होते हैं? JUKES-CANTOR model and KIMURA model, ठीक है। अब ध्यान से देखिएगा, तो ये जो मॉडल्स हैं आपके JUKES-CANTOR model and KIMURA model, ये डीएनए फाइलोजेनिक्स, डीएनए, अ, डीएनए फाइलोजेनिक्स को कन-, डीएनए फाइलोजेनेटिक को कंस्ट्रक्ट करने के लिए यूज करते हैं। ये बेसिकली किस चीज़ में डिफर करते हैं? ये आपके डिफर करते हैं कि ईच न्यूक्लियोटाइड जो है कितनी, अ, like these model differ how multiple substitution of each nucleotide are treated. मैं आपको समझाती हूँ कि क्या होता है, अच्छे से डिटेल में समझेंगे इसे। देखिए ध्यान सुनेगा। पहले हम JUKES-CANTOR MODEL की बात करते हैं, ठीक है। ये सबसे ज़्यादा सिंपलेस्ट न्यूक्लियोटाइड सब्स्टिट्यूशन मॉडल है, JUKES-CANTOR MODEL, ठीक है। इसमें क्या अज्यूम किया जाता है, इसमें क्या अज्यूम करके चलते हैं कि जो सारे न्यूक्लियोटाइड हैं वो सब्स्टिट्यूट हुए होंगे इक्वल प्रोबेबिलिटी से। सारे न्यूक्लियोटाइड कौन-कौन से हो गए आपके, ए टी जी सी, सारे न्यूक्लियोटाइड जो हैं सब्स्टिट्यूट हुए, सब्स्टिट्यूट हो सकते हैं इक्वल प्रोबेबिलिटी से। All nucleotides are substituted with equal probability, ठीक है। तो इसके लिए एक फॉर्मूला डाइवर्ज हुआ, इसके लिए एक फॉर्मूला डाइवर्ज हुआ, ये फॉर्मूला है D A B is equals to minus three by four L N one minus four by three P A B. देखो डी ए बी का क्या मतलब है, D A B means evolutionary distance between sequences A and B. कोई दो सीक्वेंस है ए एंड बी, उनके बीच में कितना इवोल्यूशनरी डिस्टेंस है हमें वो कैलकुलेट करना है। पी ए बी क्या है, observed sequence distance measured by the proportion of substitution over the entire length of the alignment. मैं समझाती हूँ क्या मतलब है। देखो हम एक एग्जाम्पल की हेल्प से समझते हैं। सपोज कीजिए हमारे पास दो सीक्वेंसेस हैं ए एंड बी। एक मिनट, हम इसे इसमें रफ करने का ऑप्शन है। ए एंड बी दो सीक्वेंसेस हैं, ठीक है। सपोज कीजिए ये जो दोनों सीक्वेंसेस हैं, इरेजर, एक मिनट रुकिए मैं इरेज कर देती हूँ।
देखिएगा ये ए है एंड ये बी सीक्वेंसेस हैं, ठीक है। ये क्या है, 20 न्यूक्लियोटाइड लॉन्ग है, ये 20 न्यूक्लियोटाइड लॉन्ग सीक्वेंसेस हैं, ठीक है। अब इनमें से हमें कोई ऐसे 6 पेयर्स फाउंड हुए जो डिफरेंट हैं। हमें इसमें से कितने पेयर्स फाउंड हुए, 6 पेयर्स फाउंड हुए जो डिफरेंट हैं। इट मीन्स दैट कि जो ये सीक्वेंसेस हैं वो 30% डिफर हैं। ए और बी कितने हैं, 30% डिफर कर रहे हैं। तो हम कह सकते हैं ऑब्जर्व्ड डिस्टेंस कितनी हो गई 30% की, 0.3। कितनी हो गई, 0.3। अगेन आई एम रिपीटिंग, कोई आपके दो सीक्वेंसेस हैं ए एंड बी, वो 20 न्यूक्लियोटाइड लॉन्ग हैं, ठीक है। उनमें से कोई 6 पेयर्स ऐसे हैं जो डिफर कर रहे हैं, ठीक है। तो जो 6 पेयर्स डिफर कर रहे हैं, इट मीन्स दैट उनमें, अ, डिफरेंस कितना हो गया, 30% का। और हम कह सकते हैं कि कितना ऑब्जर्व डिस्टेंस हो गया, 0.3 का, ठीक है। अब अगर हम यही वैल्यू इस फॉर्मूले में रखेंगे तो देखिएगा क्या आएगी वैल्यू फॉर्मूले में रख के, minus three by four L N bracket में one minus four by three और पी ए बी की जगह क्या आ जाएगा, 0.3। बात समझ आई आपको? आपको पी ए बी अब आपका क्या आ गया, 0.3। क्यों? क्योंकि वो ऑब्जर्व डिस्टेंस कितना बता रहा है आपको, 0.3 का, ठीक है। इसको आप कैलकुलेट कर लेंगे तो आपका आ जाएगा evolutionary distance between sequences A and B. I hope सबको JUKES-CANTOR MODEL समझ आएगा। मैं दोबारा रिपीट कर रही हूँ, देखो JUKES-CANTOR MODEL and KIMURA MODEL आप लोग डीएनए के लिए यूज करते हैं, ठीक है। आप तो ये जो JUKES-CANTOR MODEL है ये बहुत सिंपल मॉडल है, बहुत सिंपलेस्ट न्यूक्लियोटाइड सब्स्टिट्यूशन मॉडल है, ठीक है। इस ये क्या अज्यूम करके चलता है, all nucleotide are substituted with equal probability, ठीक है। तो ये इसके लिए एक, एक फॉर्मूला ड्राइव किया गया है। तो बहुत सिंपल एग्जाम्पल समझते हैं, कोई दो सीक्वेंसेस हैं, 20 न्यूक्लियोटाइड लॉन्ग हैं, ठीक है। हम ऐसा कह रहे हैं कि उन टू ट्वेंटी न्यूक्लियोटाइड लॉन्ग्स में दो सीक्वेंसेस में 6 पेयर डिफर कर रहे होंगे। इट मीन्स दैट 30% डिफरेंसेस हैं सीक्वेंस में। तो हम कह सकते हैं ऑब्जर्व डिस्टेंस कितना हो गया हमारा, 0.3, ठीक है। तो अगर आप पी ए बी की वैल्यू 0.3 रख देंगे तो आपका डी ए बी मिल जाएगा, ठीक है। इट मीन्स दैट आपको क्या मिल जाएगा कि कितना इवोल्यूशनरी डिस्टेंस है सीक्वेंस ए एंड बी में। ये जो JUKES-CANTOR MODEL है ये, अम, क्लोजली रिलेटेड सीक्वेंसेस के लिए आप इजीली इसे हैंडल कर, मतलब यूज करते हैं, और ये हैंडल कर सकता है क्लोजली रिलेटेड सीक्वेंसेस को, ठीक है। डिस्टेंस रिलेटेड सीक्वेंसेस के लिए ये रिलायबल नहीं है, अ, क्योंकि क्या होता है कि अगर हम इसमें पी ए बी की वैल्यू रखें, सपोज कीजिए हम कह रहे हैं 25% सिमिलैरिटी है दो सीक्वेंसेस में, इट मीन्स दैट डिफरेंस कितना हो गया 0.75 का, भाई 75% डिफर कर गए। तो उससे क्या होगा, जो लेग, लॉग वैल्यू होगी वो लार्ज, इनफाइनाइटली लार्ज हो जाएगी। इसलिए जो आपके क्लोजली रिलेटेड सीक्वेंसेस हैं उनके लिए JUKES-CANTOR MODEL जो है आ, मतलब JUKES-CANTOR MODEL जो है हैंडल कर सकता है क्लोजली रिलेटेड सीक्वेंसेस को। लेकिन वहीं पर अगर हम डिस्टेंस रिलेटेड सीक्वेंसेस की बात करें तो एरर आने के चांसेस रहते हैं, means log value infinitely large हो जाती है। वहीं पर अब हम चलते हैं दूसरे मॉडल की तरफ, kimura model. Kimura model जो है मोर सोफेस्टिकेटेड मॉडल माना जाता है। क्यों? ये जो है देखो, kimura model को हम किम्यूरा टू पैरामीटर मॉडल भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? किम्यूरा, एक मिनट, किम्यूरा टू पैरामीटर मॉडल, ठीक है, इसको किम्यूरा टू पैरामीटर मॉडल भी बोलते हैं। ध्यान से सुनिएगा, ये मोर सोफिस्टिकेटेड मॉडल माना जाता है। क्यों? ध्यान से सुनिएगा, क्योंकि इसमें जो म्यूटेशन रेट है वो डिफर करता है ट्रांजिशन एंड ट्रांसवर्शन के बीच में। ट्रांजिशन और ट्रांसवर्शन का जो म्यूटेशन रेट होता है वो डिफरेंट होता है, जो कि एक सही भी बात है भाई। ट्रांजिशन का रेट जो है ऐसा मान के चलते हैं कि वो मोर फ्रिक्वेंट होता है देन ट्रांसवर्शन के बाद, देन ट्रांसवर्शन। तो ट्रांजिशन एंड ट्रांसवर्शन रेट क्या होगा, डिफर होगा। जबकि हम JUKES-CANTOR MODEL में क्या मान के चल रहे थे कि हर न्यूक्लियोटाइड को हम इक्वली ट्रीट कर रहे हैं, जबकि हम किम्यूरा में क्या कह रहे हैं कि ट्रांजिशन और ट्रांसवर्शन का म्यूटेशन रेट क्या होगा, अलग अलग होगा। I hope I hope so आपको ट्रांजिशन पता होगा क्या होता है, ट्रांसवर्शन क्या होता है। ट्रांजिशन मीन्स एडिनिन और ग्वानिन आते हैं उसमें आपकी, और ट्रांसवर्शन में आपके क्या आते हैं, जैसे कि आपके साइटोसिन हो गया, आपका थाइमिन हो गया, यूरेसिल हो गया, ये आपके क्या आ गए ट्रांसवर्शन में, ठीक है। तो हम ऐसा मान के चलते हैं ट्रांजिशन एंड ट्रांसवर्शन रेट जो म्यूटेशन रेट होता है वो अलग अलग होता है, जो कि मोर रियलिस्टिक है। और इस मॉडल के अकॉर्डिंग ट्रांजिशन जो है मोर फ्रीक्वेंटली होता है देन ट्रांसवर्शन, ठीक है। इसके लिए फॉर्मूला है, ये फॉर्मूला है इसके लिए D A B is equals to minus one by two L N one minus two P T I. अब देखो P T I, T I क्या रिप्रेजेंट कर, कर रहा है आपके ट्रांजिशन को, तो ऑब्जर्व्ड फ्रीक्वेंसी ऑफ ट्रांजिशन। वहीं पर पी टी वी क्या रिप्रेजेंट कर रहा है आपके ट्रांसवर्जन को, तो फ्रीक्वेंसी ऑफ ट्रांसवर्जन, ठीक है। टी आई रिप्रेजेंट कर रहा है ट्रांजिशन को और टी वी रिप्रेजेंट कर रहा है ट्रांसवर्जन को, ठीक है। तो इसके लिए फॉर्मूला है। आप सपोज कीजिए, एक एग्जाम्पल लेके समझते हैं इसे बहुत अच्छे से। सपोज कीजिए, एक मिनट मैं इरेज कर दूं, इरेज ऑल, ठीक है, ध्यान से देखिएगा। सपोज कीजिए आपका आ, कोई दो सीक्वेंसेज हैं ए एंड बी, ठीक है, ए एंड बी दो सीक्वेंसेज हैं। अब इनमें डिफर है, वही ट्वेंटी न्यूक्लियोटाइड लॉन्ग है, सिक्स पेयर्स में डिफरेंसेस आए हैं, तो थर्टी परसेंट का डिफरेंस है। लेकिन अब हम यहाँ पे क्या बात कह के चल रहे हैं कि ट्वेंटी परसेंट क्या है, ट्रांजिशन है, ट्वेंटी परसेंट क्या है, ट्रांजिशन है, ट्वेंटी परसेंट। और P T V it means that ten percent क्या है आपका ट्रांसवर्जन रेट है, ठीक है। तो अगर आप इसे कैलकुलेट करेंगे तो पी टी आई क्या हो जाएगा आपका जीरो पॉइंट टू, और पी टी वी क्या हो जाएगा 0.1। इसको फॉर्मूले में रखेंगे तो आपका क्या आ जाएगा, डी ए बी आ जाएगा। इट मीन्स दैट कितना इवोल्यूशनरी डिस्टेंस है ए एंड बी सीक्वेंसेस में। अगेन आई एम रिपीटिंग, अगर कोई दो सीक्वेंसेस हैं ए और बी, हम कह रहे हैं उनमें 30% डिफरेंस है, 20% ट्रांजिशन है और 10% जो चेंजेस हुए हैं वो ट्रांसवर्शन के थ्रू हुए हैं। तो आपको कैलकुलेट करना है, तो डी ए बी के फॉर्मूले में रखिए सिंपली और आपका क्या आ जाएगा, इवोल्यूशनरी डिस्टेंस आ जाएगा ए और बी का। ठीक है, अब ध्यान से सुनिएगा मेरी बात। बात आती है इन मॉडल्स के अलावा अदर मॉडल्स भी होते हैं, जैसे टी एन नाइन्टी थ्री होते हैं, एच के वाई होता है, जी टी आर होता है, लेकिन ये बहुत ज़्यादा कॉम्प्लेक्स मॉडल हैं, बहुत सारे पैरामीटर्स को इंक्लूड करते हैं, इसलिए हम इनको डिटेल में नहीं पढ़ते हैं। लेकिन अगर बात आए कि आपसे कोई पूछे भाई ठीक है आपने डीएनए के लिए तो कह दी, अब हम बात करें प्रोटीन सीक्वेंसेस के लिए तो क्या कोई मॉडल्स नहीं है या कोई कुछ नहीं है, उनकी इवोल्यूशनरी डिस्टेंस हम कैसे हम कैलकुलेट करेंगे। तो देखो प्रोटीन सीक्वेंसेस के लिए ध्यान से सुनना मेरी बात, प्रोटीन सीक्वेंसेस के लिए एक मिनट में यहाँ पर पेन, प्रोटीन सीक्वेंसेस के लिए आपके इवोल्यूशनरी डिस्टेंस को करेक्ट करने के लिए आप या तो आप पैम का यूज़ कर सकते हैं, या तो पैम का यूज़ कर सकते हैं, या फिर आप J T T amino acid substitution matrix होती है, J T T amino acid substitution matrix होती है, ठीक है, उसको यूज़ कर सकते हैं। अगेन आई एम रिपीटिंग, या तो आप पैम का यूज़ कर सकते हैं या J T T amino acid substitution matrix होती है, आप उसको यूज़ कर सकते हैं। ठीक है, अच्छा अगर हम बात करें कि क्या भाई JUKES-CANTOR MODEL के थ्रू नहीं कर सकते, देखो ऐसा नहीं है कि आप बिल्कुल नहीं कर सकते, उसके लिए इक्वेशन चेंज हो जाती है बस। जैसे कि अगर हम बात करें kimura model की इक्वेशन, जैसे कि सपोज करो मैं बात करूं kimura model की, ये न्यूक्लियोटाइड के केसेस में, न्यूक्लियोटाइड के केसेस में ये इक्वेशन है, लेकिन वहीं प्रोटीन के केसेस में, प्रोटीन के केस में इसकी क्या हो जाएगी, इक्वेशन चेंज हो जाएगी, बस इक्वेशन चेंज हो जाती है। ऐसा नहीं है बिल्कुल यूज़ नहीं कर सकते, लेकिन जो मोस्ट रिलायबल मॉडल्स होते हैं, जो मोस्ट आप कह सकते हैं करेक्ट अलाइनमेंट के लिए आप यूज़ कर सकते हैं, वो पैम और J T T amino acid substitution matrix को यूज़ कर सकते हैं इवोल्यूशनरी डिस्टेंस के लिए। ठीक है, इवोल्यूशनरी डिस्टेंस करेक्ट करने के लिए प्रोटीन सीक्वेंसेस के लिए आप पैम और J T T amino acid substitution matrix को यूज़ कर सकते हैं। ठीक है, अब देखो ध्यान से देखो एक मिनट, ये चीज़ हम्म, देखो यहाँ पर आपको डिफरेंस भी देखने के लिए मिल रहा होगा। अगर यहाँ देखा जाए ये JUKES-CANTOR MODEL है और ये kimura model है, तो अगर आप ध्यान से देखिए JUKES-CANTOR MODEL में चाहे आपका ट्रांजिशन हो चाहे ट्रांसवर्जन हो, हर किसी को किससे रिप्रेजेंट किया गया है, अल्फा से। चाहे ट्रांजिशन हो चाहे ट्रांसवर्जन हो, उसको किससे रिप्रेजेंट किया गया है, अल्फा से। क्यों? क्योंकि JUKES-CANTOR MODEL कहता है कि जो सारे न्यूक्लियोटाइड्स हैं उनमें इक्वल सब्स्टिट्यूशन रेट होता है। वहीं पर अगर हम किम्यूरा की बात करें तो किम्यूरा, किम्यूरा क्या कहता है कि ट्रांजिशन और ट्रांसवर्जन में जो, अ, क्या होगा, सब्स्टिट्यूशन रेट होगा वो अलग होगा। तो देखो अल्फा देखो, अल्फा देखो ए और जी, ए और जी क्या है आपके ट्रांजिशन, ए और जी क्या है ट्रांजिशन, सी और टी क्या है ट्रांजिशन, तो अल्फा आ रहा है। लेकिन वहीं पर आप देखो ये बीटा आ रहा है, बीटा क्या किस लिए रिप्रेजेंट कर रहा है, ट्रांसवर्जन को। ए और टी क्या है आपके ट्रांसवर्जन। वहीं पर आप देखो ए, टी और जी क्या है ट्रांस, ट्रांसवर्जन, सी और जी क्या है ट्रांसवर्जन। भाई ट्रांजिशन में आते हैं आपके ए और टी, ये क्या आते हैं ट्रांजिशन में, बाकी नहीं ए और जी ट्रांजिशन में आते हैं आपके, और सी टी यू किस में आते हैं आपके, यू तो नहीं कहेंगे, सी टी, सी टी आपके किस में आते हैं आपके ट्रांसवर्जन में, ठीक है। आई होप गाइस आपको ये बहुत अच्छे से चीज़ें क्लियर हुई होंगी। अगर आपको कहीं भी कोई भी डाउट हो आप मुझे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। आपके कोर्स के पॉइंट ऑफ व्यू से इतना ही इनफ है आपके लिए JUKES-CANTOR MODEL और kimura model. अगर आपको कोई भी डाउट हो आप मुझे कमेंट में पूछ सकते हैं, अदरवाइज आप हमें मेल करके पूछ सकते हैं Gyanvarsha query at the rate gmail dot com पर। हमारा टेलीग्राम पर भी हमारा चैनल है Gyanvarsha के नेम से, तो आप हमें वहाँ भी फॉलो कर सकते हैं। Gyanvarsha आप टाइप कीजिए, आपको टेलीग्राम पे हमारा चैनल देखने के लिए मिल जाएगा, तो आप हमें वहाँ पर भी फॉलो कर सकते हैं। So thank you.